Hi friends, welcome back to my channel. और आज मैं करूँगी इस वीडियो में BlockPrinting. आप देख रहे हो ये मेरे पास एक सत्रह बाई सत्रह का ब्लॉक है फैब्रिक का। तो इसके एक एक इंच जो है मैंने चारों कॉर्नर पे स्टिचिंग के लिए छोड़ दिए हैं। तो इस पे आज हम करेंगे BlockPrinting कर, करेंगे और बहुत ही इजी होता है। वैसे तो BlockPrinting के लिए अलग से कलर आते हैं जिसे पिगमेंट कलर बोलते हैं, लेकिन अभी मेरे पास वो कलर अवेलेबल नहीं है, तो हम इसको फैब्रिक कलर के साथ भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए होगी एक स्पॉन्ज या फिर इस टाइप की फोम जो मेरे पास है। तो उसको पहले हमने पानी में भिगोकर अच्छे से निचोड़ लेना होता है, जिससे कि स्पॉन्ज पूरी वेट हो जाती है। और इसके बाद हमने यूज़ करना है ये ब्लॉक्स। तो बहुत सारे डिज़ाइंस में ब्लॉक्स मिल जाते हैं और बहुत ही चीप रेट में मिलते हैं। तो इसका प्राइस होता है जिस साइज़ का ब्लॉक होता है उसी पे डिपेंड होता है। तो दो कलर मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं ब्राउन कलर इस पे डाल दूँगी। तो ये स्पॉन्ज होती है बेसिकली कलर डालने के लिए। तो इस पे हम ब्लॉक रख के यूज़ करेंगे अपने फैब्रिक पे। तो ये बहुत ही इजी होता है। जैसे हमारे स्कूल टाइम में नर्सरी में बच्चों को सिखाया जाता है थंब प्रिंट वगैरह, ये बिल्कुल वैसा ही प्रोसीजर होता है, बहुत इजी होता है। तो इस तरह से अगर आप ब्लॉक लाकर घर में रखो तो आप अपनी suit, dupatta, sari, curtain, table cloth, table runner, इस तरह के बहुत सारे जो हमारे घरों में कवर्स इस्तेमाल होते हैं, बेड शीट्स इस्तेमाल होती हैं, तो उसको हम प्लेन लेकर घर में ही इस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। समर्स में अगर हम लाइट शेड के फैब्रिक लेकर इस तरह से BlockPrinting करके सूट्स बनाएं तो वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो मेरे पास ये जो फैब्रिक है थोड़ा सा डल है, तो इसीलिए इस पे कलर जो भी मैं लगाऊंगी इतना ज़्यादा उभर कर नहीं आएगा। तो ये देखिए बिल्कुल इजी होता है। इस तरह से ऊपर से प्रेशर डालना होता है, बिल्कुल एक जैसे हम स्टैम्प का यूज़ करते हैं वैसे ही यूज़ करना होता है। तो थोड़ा सी थोड़ी सी इसमें सावधानी रखनी होती है कि हम हम जो स्पॉन्ज को गीला करते हैं वो ज़्यादा भीगा हुआ भी नहीं होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ड्राई होना चाहिए। पूरी अच्छी तरह से उसको पानी में भिगोकर अच्छे से निचोड़ लेना है और इस तरह से हमने ब्लॉक प्रिंट करते हुए जाना है। और एक बात और ध्यान में रखें कि हमेशा ब्लॉक को यूज़ करने के बाद पानी से वॉश करके फिर इसको रखें। तो अभी यहाँ पर मैं ले रही हूँ लाइट कलर, तो इससे मैं छोटे-छोटे फ्लावर जो है इसके साइड्स में बना दूँगी।
ये देखिए इस तरह से ब्लॉक पे लगा के हमेशा जब भी आप BlockPrinting करें तो पहले आप इसको रफ़ कपड़े पे ट्राई कर लें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कलर एक्स्ट्रा आ जाता है और कई बार इसमें से जिस तरह से मिसप्रिंट भी हो जाता है तो उसको हम बाद में ब्रश की हेल्प से, ब्रश और कलर की हेल्प से बाद में टचअप करके उसको फिल कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसके चारों साइड पे छोटे-छोटे इस तरह से फूल जो बना दूँगी। अगर आप सूट्स पे बना रहे हो तो इस पे बाद में जैसे ब्लॉक प्रिंट करके उसको हाईलाइट करने के लिए इस पे स्टोन और थ्री डी वर्क भी कर सकते हो। लेकिन क्योंकि ये कुशन है तो इस पे बैठा जाएगा, तो इसलिए इसको इस तरह से प्लेन ही मैं रखूँगी। अगर आप इसको हाईलाइट करना चाहते हो तो आप डिफरेंट कलर से फ्लावर में छोटे-छोटे डॉट बनाकर इसको हाईलाइट कर सकते हो। तो दे, देखिए इस तरह से ये पूरा बनकर तैयार हो गया है। तो अभी मैं इसको स्टिच कर लेती हूँ और स्टिच करने के बाद ये कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को Like, Share और Comment करना मत भूलिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।